राजधानी Delhi से सटे बड़े शहर ग्रेटर नोएडा में डॉक्टरों की लापरवाही का एक मामला सामने आया है, जिसे सुनकर आप जरूर हैरान होंगे। ये कोई सरकारी नहीं बल्कि निजी अस्पताल के डॉक्टर का कारनामा है। दरअसल सात साल की मासूम बच्ची की दाहिनी आंख में दिक्कत थी, जिसको लेकर परिजन ग्रेटर नोएडा के निजी अस्पताल ले गए, जहां डॉक्टर ने ऑपरेशन करने की बात परिजनों से कही। परिजन बच्ची के उपचार के लिए तैयार हो गए। डॉक्टर ने ऑपरेशन में करीब 40 से पचास हजार रुपए का खर्च बताया। परिजन इस पर भी तैयार हो गए। परिजनों के राजी होने के बाद डॉक्टर ने ऑपरेशन किया और जब बच्ची का ऑपरेशन हो गया, बच्ची को आराम नहीं मिला तो परिजनों ने देखा कि जिस आंख का ऑपरेशन होना था उस आंख का तो ऑपरेशन हुआ ही नहीं है। डॉक्टर ने दूसरी आंख का ऑपरेशन कर दिया, यानी तकलीफ बाईं आंख में थी और डॉक्टर ने ऑपरेशन दाहिनी आंख का कर दिया। हालांकि इसकी शिकायत जब परिजनों ने पुलिस से की तो पुलिस ने डॉक्टर को थाने में बुलाया, जिसके बाद डॉक्टर ने पुलिस के सामने ही कबूल किया कि उसने गलत ऑपरेशन कर दिया है। फिलहाल इस पूरे मामले की जांच की जा रही है।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।